इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी चैट GPT का एकाउंट कैसे बनाते हैं step by step इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं होगी क्योंकि इस वीडियो के देखने के बाद आप अपना ChatGPT का एकाउंट आसानी से बना सकते हैं So ChatGPT का एकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फॉन में से Google को आपन कर लेना है यहां से में गूगल ऑपन कर लेती ह juice और यहां पर सर्च बार में आपको लिखना है ChatGPT यहां से इस सर्च कर देना है यहां से में लिख लेती हूं ChatGPT इतना लिखने के बाद मैं यहां से इसे सर्च कर लेती हूं सर्च करने के बाद यहां पर यह आपके सामने इस तरीके से open होकर आ जाएगी यह सबसे ओपर वाली जो website है आपको simply इस पर click करना है यहां पर लिखाए open AI आपको simply यहां पर click कर देना है click करने के बाद यह आपके सामने कुछ इस तरीके का interface open होकर आ जाएगा और यहाँ पर हम इसे उपर की और स्क्रॉल करेंगे आपको भी इसी तरीके से उपर की और स्क्रॉल करना है यहाँ से मैं उपर की और स्क्रॉल कर लेती हूँ और यहाँ पर लिखा है Try Chat GPT Try Chat GPT आपको यहाँ पर किलिक कर देना है Simply यहाँ पर मैं किलिक कर देती हूं किलिक करने के बाद यहाँ पर यह इस तरीके से हो जाएगा verify you are not human यहाँ से आपका internet connection जो है वो आप refresh कर सकते हैं और यहाँ पर यह login and sign up आपको chat GPT पर account बनाना है इसलिए आपको sign up पर किलिक करना है यहाँ पर हम sign up पर किलिक कर देते हैं किलिक करने के बाद यह इस तरीके का interface आपके सामने open होकर आ जाएगा यहाँ पर लिखा है create your account यहाँ पर आपको email address डाला है हम यहाँ से उपर की और scroll करेंगे और यहाँ पर continue with Google पर किलिक करने के बाद यहाँ से आपकी सभी Google की ID सो हो जाएगी और यहाँ से आप जिस भी email से बनाना चाहते हैं उस पर किलिक कर देजिए क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से आपके सामने open होकर आ जाएगा यहां से verify हो रहा है आपको जितना internet अच्छा रहेगा आपको उतनी जल्दी ही ये so हो जाएगा यहां पर मैं verify पर open कर देती हूँ और यहां से हम next page इस तरीके से open होकर आ जाएगा यहां पर लिखा है आपका tell us about you यहां पर आपका first name और last name लिखा हुआ आ जाएगा जिस भी नाम से आपने email id बनाई है यहां पर हम continue पर click कर देंगे आपको simply continue पर click कर देना है और यहां पर आपको अपना phone number डालना है जो phone number आप use करते हैं यानि जिस पर message आ सके अगर आप what's up पर message लाना चाहते हों तो yes करेंगे otherwise आप no कर देंगे मैं यहां से no कर देती हूँ पहले मैं यहां पर अपना phone number डाल देती हूँ और send code via sms इस पर मैं click कर देती हूँ click करने के बाद इस तरीके से यहां पर आपको एक code number आएगा देती हूं आपको भी इसी तरीके से यह कौड डाल देना है इसके बाद next page में आपके सामने यह इस तरीके से open होकर आ जाएगा और यहां पर आप देख सकते हैं यह थोड़ा सा time लेगा आपके internet की speed के अनुसार यह time लेगा यहां से यह इस तरीके से हमारा account बन चुका है और यहां से आप कुछ भी search कर सकते हैं यहां पर हम कर सकते हैं यहां पर इस तरीके का interface आजाएगा इसे हम next कर देते हैं इस वाले page को भी हम next कर देते हैं आपको भी इसी तरीके से follow करना है और यहां से आपको done कर देना है इसके बाद आपका ये एकाउंट बनकर बिल्कुल तयार हो चुका है अब आप यहां से सर्च बार में लिखकर कुछ भी सर्च कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर सर्च कर लेती हूँ मैंने मालम किया था हाउ तो और मनी ओनलाइन यहां पर यह आपको सभी वेस बता रहा है यानि आप ब्लॉगिंग करके फ्रिलाइसिंग करके और एजुकेशन करके यानि एजुकेशन की वीडियो बनाकर अर्निंग कर सकते हैं ओनलाइन टुटोरियल के बारे में बताकर आप स्टार्ट कर सकते हैं तो आपको भी अगर किसी कोशन का आंसर लेना है तो आप यहां पर टाइप कीजे और आपका आंसर कुछी सेकिंडों में आपके सामने आ जाएगा तो आपको पता चल गया होगा कि जैट जीपिटी का एकाउंट कैसे बनाते हैं आप बहुती आसानी स से अपने मोबाइल फॉन से बना सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेशन लगी हो अगर आपने कुछ सीखा हो अगर आपका चैट जीपिटी एकाउंट बन जाए इस वीडियो को देखने के बाद तभी इस वीडियो को लाइक करना और शेर करना और सब्सक करना, so i hope you like this video thanks for watching